है गाईस विल्कम बैक तू आई ये टू चैने ने इस्टैलर स्विक्षा माई स्विक्षा सिंग आज मैं आप लोग की साथ एक नई वीडियो शेयर करने वाली हूं आप लोग देख रहे हो तो उसका जो आप लोग सामने देख रहा है करा हो पार्ट होता है वह सामने ही रखें उसके बाद आप अच्छी तरwriter को बेर ज्यादा अच्छे दिखती है और बोडी पे अगर अच्छी तरीके से बेर किया जाए तो बहुत ज्यादा फिट दिखती है तो मैं ओपन करके दिखा दूँ आप लोग को कि एकदम ज्यादा प्यारा फाइबरी के वह भी रेट कलर का है और रेट कलर में अगर कोई भी सारी पर्षेस करना चाहते हो तो बहुत इजी तरीके सापर्षेस कर सकते हो एंड आप लोग को भी पसंद होगा कि टीडेड कलर की सारी जो उसका लुपक होता है अगर बॉड पर अच्छी तरीके से फिट होता है उसका लूप बहुत ज्याद़ अटेक्टिव दिखता है कि ऐं मेरा लास्ट वाला फैब्रिक जो मैं साइज करके ही अपने फैब्रिक को राइट साइट से टकिंग करके स्टार्ट करूंगी राइट साइज से टेकिंग करके पहले आप वोग ऐसे ही साइज कर लिजिए साइज करने के बाद आपको जो इसका लाश्ट वाला कोर्नर मैंने अपने लेट हैंड से पकड़ा हुआ इसे मैं थोड़ा सा राइट के पीछे ही टक करूँगी क्यूंकि सामने नहीं टक तो बहुत सारे प्लेट्स बन जाएंगे इसलिए थोड़ा सा फैब्रीक आप बैक साइट ले जाके टक कर लिजिए बैक साइट टक करने के बाद सिगर टक कर लेजिए ऐसे अपने दोनों फिंगर से अंदर की तरफ इन कर रही हूं ऐसा ही आप लोग को भी इन करना है जिस है बहुत ज़्यादा अट्रेक्टिव दिखता है सो बहुत ही हलके फिंगर से मैंने अपना शारा बेशिक राउन की जो टकिंग है वो कंप्लीट कर ली है अब बारियाती पल्लू की प्लेट्स की सो सारे फाइब्रिक को आप पहले राइट करने के बाद आपका लाश्ट वाला कोर्णर आएगा कोर्णर दोनों फिंगर से आप पकरते हुए प्लेट्स को एरेंज करना है सो अगर ौडर के कॉअडिं प्लेट्स को मैज कर सकते हो अगर वैसे ही करना चाहते हो तो zarange कर सकते हों तो बिल्कुलेगे तरीका से आप एरंच कर सकते हो साड़ी में छोटे दिखते हो या मोटे दिखते हो तो उसका जो लेंद होता है वो आप लंबा ही रखे एंड जो नीची का फैब्रिक है मैंने ब्रेश्ट को हलका चाहँ हाइड करते हुए बैक साइड से सामने की तरफ ले आया फैब्रिक ऐसे ही सामने की तरफ लानी के बाद, अगर आप बैक साईड का थोड़ा चाल भी वाड नहीं दिखाना चाहते हो ता आप उसे हाइट कर सकते हो अपने फैब्रिक से, सो मैंने साइज करके इतना फाइब्रिक छोड़ दिया है साइड के शेप के लिए एंड अब चलते हैं पर लोग नीची का प्लेट्स बैली बटन वाला प्लेट्स अच्छी तरीके से एरेंज कर लें आप लोग को मैं एक बात बता दूं कि ऐसी साड़ी कोई भी किसी भी शौप पे आपको मिल जाएगी ओभी सिंपल साड़ी है सिंपल साड़ी का लुक जो होता है बहुत ज़्यदा एट्रिक्टिव दिखता है कोई भी किसी भी कलर का हूँ चाहे जिस कलर में आप पर्शेश क चाहते हों उसी कलर में अगर आप साड़ी को अच्छे तरीके से एकरी करते हो तो मेरा ये वीडियो आप लोग लाट तक जरूर देखना जिससे आप साड़ी को ईज़ी तरीके देप कर सकते हो और अपलों देख रहे हो उसके अंदर Beenasan कमाता में नीचे कं नीचे करंके फैब्रिक एक भी फैब्रिक नीचे गिरेना और एक साइज से सारा फैब्रिक रहे आप लोग देख रहे हो यहां मैंने छोटा चाशा शेपटी पीन यहां पे मैंने लगाया है अब शारे फैब्रिक को अच्छे तरह के सेट करते हुए बैली बिटन के शामने में टक कर आपका एक भी फैब्रिक गिरने वाला नहीं है सो बैली बिटन के शामने आप लूग देखी रहे हैं मैं अपना शारा फैब्रिक टक कर ली हूँ टक करने के बाद अब अंदर की शायट से सारे फैब्रिक को लेकर फिर से एक शेपटी पिंचल सिकोर कर लेना है जब आप श हैं से प्लेट्स को एरेंज करना स्टार्ट की हूँ पहले आप एक दो प्लेट्स अच्छी तरीकी से एरेंज कर लें एक दो प्लेट्स अच्छी तरीकी से एरेंज करने के बाद उसी के कॉर्डिंग सारे प्लेट्स को आप एरेंज कर सकते हो जिससे आपको फैब्रिक बिल तरहां दिन गाइज अब क्या करना है आपको जहां पर अपको चोटा हो गया या फिर बड़ा हो गया उसी की कॉर्डिंग आपको फिर से सारे प्लेयर्ट को करना पदा है सो मेरा जो सारा फैब्रिक था प्लेयर्स का एर्रेंज हो चुका है उसे मैं अपने लप्ट वाले शोल्डर पे अच्छे तरीके से सेट कर ली हूं वैसे मैं एक ट्रिक और आपको बताने वाली हूं यह जो फैब्रिक आप लोग देख रहे हो उपर वाला फैब्रिक है आए हो यह अंदर की साइट से लगाने से आपका फैब्रिक उपर से आप ढग दोगे तो बिल्कुल ही बहुत ही अच्छा सा लुक देगा एंड आप लोग देख रहे हो साइट का शेप बहुत ही जादा अच्छा दिख रहा है ऐसे ही टाइटली आप लोग भी इजी तरीक से आप लोग भी साइटी को टेप परना सीख जाएंगी तो इस इस माई फाइनल लोग मेरा आप लोग के शाम नहीं है अगर यह वीडियो मेरा आप लोग के लिए थोड़ा शावी हेल्फुल रहा हो तो मेरे लाइक की बटन को हीट कर सकते हो एंड बेल आइकन को प्रेस कर सकते हों सो मिलते हैं किसी और वीडियो किसी और नए इस टेप के साथ अब तक के लिए बाबाए